हेलो फ्रेंड्स, मैं सुनील और आप देख रहे हैं फिजिकल एजुकेशन और आज महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर सीरीज़ में आप लोग का स्वागत है। चलिए क्वेश्चन शुरू करते हैं। पहला, शारीरिक शिक्षा का मुख्य लक्ष्य क्या है? तो इसका मुख्य जो लक्ष्य होता है वो व्यक्ति का जो है सर्वांगीण विकास करना होता है। चलिए, और खेल कूद के द्वारा व्यक्ति का मनोरंजन भी करना होता है, लेकिन अधिकतर क्वेश्चनों में ये डाउट होता है, ये आपका अकेला आंसर होता है। और इसमें खेल कूद का व्यक्ति का ये हमारा सोच है कि ये भी है आंसर, तो यहाँ पर दिया है ए, लेकिन दोनों हो सकता है इसमें, लेकिन ये राइट आंसर है ना आपका। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आ, लोगों को मुक्त जो है समय का रचनात्मक उपयोग करने के लिए प्रशिक्षित करना क्या कहलाता है? तो उत्तर आपके सामने है, सी उत्तर इसका सही है। तो नेक्स्ट देखते हैं, मनोरंजन है ना, सीखने के स्थानांतरण का सिद्धांत कौन सा है? सीखने के स्थानांतरण का सिद्धांत जो है आपका उत्तर है बी, और उत्तर आपके सामने है समान तत्वों का सिद्धांत। नेक्स्ट है, लोगों में किसी कार्य के प्रति उत्साह उत्पन्न करना व उन्हें प्रोत्साहित करना क्या है? तो नेतृत्व है ये सीधा आंसर। आ, मेरे ख्याल से इसमें सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पांचवा है, हमारे शरीर में ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है? तो कार्बोहाइड्रेट मुख्य स्रोत है। <clears throat> दोस्तों यहाँ पर बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं, मैं उसको डिस्कस करना चाहूँगा। जैसे कि आपको यहाँ पर ऑप्शन में कार्बोहाइड्रेट दिया गया है, यदि यहाँ पर कार्बोहाइड्रेट के जगह में ग्लूकोज होता और ये सभी होता है या एटीपी होता तो ग्लूकोज ही आंसर इसका आपका सही होता है। यहाँ पर अगर कार्बोहाइड्रेट के जगह में ग्लूकोज होता तो ऐसे दे दिया जाता है क्वेश्चनों में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है चलिए देखते हैं। स्किनर के द्वारा सीखने से संबंधित दी गई परिभाषा क्या है? तो इसका जो परिभाषा है आपका बी आंसर है, सीखना व्यवहार में उत्तरोत्तर सामंजस्य की प्रक्रिया है। बी आंसर यहाँ पर दिया हुआ है। ऑप्शन देख सकते हैं आप लोग, पढ़ लेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बालक बालिकाओं में भिन्नता का आधार क्या है? लिंग भेद इजी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, लो सॉरी चोट लगने पर रक्त को जमाने का कार्य कौन करता है? तो ये है आपका, इसमें अगर विटामिन्स रहते अगर तो इसमें विटामिन के आता, लेकिन यहाँ पर विटामिन नहीं है तो इसमें रक्त बिंबाणु है। तो रक्त बिंबाणु को प्लेटलेट्स भी कहा जाता है। तो ये आपका सी आंसर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक शिक्षा के बड़े क्षेत्र का वह अंग है जो बड़ी मांसपेशियों में सॉरी से होने वाले कार्य तथा उससे संबंधित प्रतिक्रियाओं से संबंध रखता है, यह परिभाषा किसने दी? एक बार और अच्छे से पढ़ लेंगे, आंसर तो जे बी नैश है, बाकी क्वेश्चन को एक बार और देखते हैं। शारीरिक शिक्षा शिक्षा के बड़े क्षेत्र का वह अंग है, बड़े क्षेत्र का वह यंग अंग है जो बड़ी मांसपेशियों से होने वाले कार्य तथा उसे सम, क्या बोलते हैं, उससे संबंधित प्रतिक्रियाओं से संबंध रखता है। तो इसमें एक पॉइंट को याद रख लीजिए कि बड़े क्षेत्र का वह अंग है और जो बड़ी मांसपेशियों से होने वाले कार्य तथा उससे संबंधित प्रक्रियाओं से संबंध रखता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, शैक्षणिक व्यायाम है। शैक्षणिक व्यायाम क्या होता है? आपका योगासन भी होता है, मार्चिंग भी होता है, मुक्त हस्त व्यायाम भी शैक्षणिक आते हैं। तो ये वो आपका डी आंसर सही। Also physical education question and answer in Hindi. Next question है ग्यारहवा, शारीरिक दक्षता को प्रभावित करने वाले मुख्य कारक हैं। तो इसके जो मुख्य कारक क्या क्या हैं शारीरिक दक्षता को प्रभावित करने के लिए, सॉरी, इसमें है आपके शारीरिक क्रियाएं एवं दक्षता, शारीरिक एवं मानसिक स्वास्थ्य, आत्मविश्वास व सकारात्मक सोच, वंशानुक्रम व वातावरण। तो इसमें आपका जो शारीरिक दक्षता है वो आपका वंशानुक्रम वंशानुक्रम और वातावरण से संबंधित है। आत्मविश्वास ये भी आ सकते थे, बाकी इसका जो सटीक आंसर कहना चाहिए ये है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हमारा जो शरीर असंख्य छोटी जीवित इकाइयों का बना होता है, उन्हें क्या कहते हैं? तो कोशिका ही है, कोशिका से ऊतक बनता है, है ना, उसके बाद एक अंग का निर्माण होता है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, किस खिलाड़ी में कार्डियोवैस्कुलर फिटनेस सर्वाधिक होता है? तो इसमें जो है तैराक, तैराक का कार्डियोवैस्कुलर ज़्यादा होता है।
लक्ष्मीबाई शारीरिक शिक्षा कॉलेज के प्रथम प्रधानाचार्य कौन थे? तो इसके जो आंसर हैं श्री पी एम जोसेफ, सभी को पता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धावक ट्रैक में दौड़ते समय मोड़ पर बाईं ओर क्यों झुकता है? इसमें कौन सा बल लगता है? तो ये है आपका डी, अपकेंद्रीय, सॉरी अपकेंद्रीय बल लगता है। इसमें मैं डाउट है, इसका सही आंसर देंगे दोस्तों, क्योंकि अपकेंद्रीय I think मेरे को ये आपको अभिकेंद्रीय बल के कारण लग रहा है, क्योंकि मैं कहीं पढ़ा हूँ, तो इस पे मेरा डाउट है। आप लोग इसको कमेंट करके बताइए कि इसका सही आंसर क्या होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, क्योंकि मेरा जो है इसको अभिकेंद्रीय बल के कारण I think लगता है, इसके बारे में मैं पढ़ा हूँ। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, स्ट्रेंथ इंड्योरेंस में सुधार के लिए किस प्रशिक्षण का प्रयोग होता है? तो इसका जो आंसर होगा, आप देखिए इसमें आंसर तो नहीं दिया है, नीचे होगा ऊपर में। तो इसका स्ट्रेंथ इंड्योरेंस, तो स्ट्रेंथ को बढ़ाने के लिए इंटरवल ट्रेनिंग, फार्टलेक ट्रेनिंग या सर्किट ट्रेनिंग क्या आवश्यक है? तो I think इसको स्ट्रेंथ को इंड्योरेंस जो है आपका सही आंसर होगा ए, इंटरवल ट्रेनिंग से। यानी कि इंटरवल ट्रेनिंग का मतलब है कि उसमें रेस्ट रिकवरी टाइम मिलता है और स्ट्रेंथ को बढ़ाया जाता है, लोड लिया जाता है, फिर उसको थोड़ा रेस्ट रिकवरी दिया जाता है, फिर और लोड दिया जाता है। तो इससे क्या है, इन स्ट्रेंथ हमारा बढ़ता है। तो इंटरनल आंसर सही होगा। चलिए देखते हैं आंसर क्या होगा। इसका आंसर सी है, अर्थात सी ने सर्किट ट्रेनिंग दिया है इसमें। इसमें भी मुझे डाउट है क्योंकि सर्किट ट्रेनिंग से इसका मैं आपको एक और सीरीज़ लाऊंगा, उसमें जो है जो यूनिवर्सिटीज़ या जो भी एग्ज़ाम हुए हैं के वी एस वगैरह में, उसका सही आंसर आपको इंटरवल ट्रेनिंग मिलेगा। सर्किट ट्रेनिंग मुझे डाउट है इसमें भी, तो आप इसके जो है देख लेंगे इसको भी, और इम्पोर्टेंट भी क्वेश्चन। चलिए तो इसका आंसर इसमें दिया है आपका सर्किट ट्रेनिंग, ये लोगों द्वारा बनाया हुआ है, तो इसको मैं उतना सटीक आंसर नहीं मानूंगा। इसका जो आंसर है इंटरवल ट्रेनिंग होना चाहिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।
फेफड़ों की कुल वायु क्षमता को क्या कहते हैं? तो क्षमता को क्या होती है बोल रहे हैं, क्या कहते हैं तो उसको फेफड़ों कुल टाइडल वॉल्यूम बोलते हैं, है ना। और क्षमता जो होती है इसका six to eight litre, B answer इसका सही होगा, सही है। कक्षा दो के बच्चों को पीटी सिखाने के लिए कौन सी शिक्षण पद्धति उपयुक्त होगी? तो ये आपका जो है अनुकरण विधि सही होगा, सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। खेल मैदान में एथलीट के हृदय के धड़कन की दर जानने के लिए किस उपकरण का प्रयोग होता है? धड़कन जानने के लिए आपका इसमें रेडियो टेलीमेट्री का प्रयोग किया जाता है। स्पायरोमीटर किसके लिए किया जाता है? तो स्पायरोमीटर आपका श्वसन क्षमता के लिए होता है। स्फिग्नोमैनोमीटर के लिए क्या होता है? ये प्रेशर के लिए होता है। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मांसपेशियों में किस तत्व के पर्याप्त होने से खिलाड़ी देर तक नहीं थकता? तो इजी है, ग्लाइकोजन। आपको ग्लूकोज की मात्रा ज़्यादा होना चाहिए, ग्लाइकोजन। कौन सा पोषक तत्व गर्मी एवं ताकत प्रदान करता है? तो प्रोटीन जो है आपको ताकत प्रदान करता है और इसके अलावा आपका जो टूटी फूटी हुई आपका मांसपेशियां हैं उसको ठीक करने के लिए सहायक है, सहायक है। बच्चों के लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है प्रोटीन, और आपको हाइट ग्रोथ के लिए भी प्रोटीन की आवश्यकता होती है बच्चों में, और खिलाड़ियों को प्रोटीन की आवश्यकता बहुत होता है। चलिए कार्बोहाइड्रेट तो है ही इंडोरेंस के लिए, बाकी प्रोटीन भी बहुत ही इम्पोर्टेंट है, बाकी विटामिन जल तो सभी है इम्पोर्टेंट। चलिए त्वचा से प्रतिदिन कितना पानी खर्च होता है? त्वचा से जो है आपका चार सौ मिलीलीटर यानी कि चार लीटर आपका, सॉरी चार सौ मिलीलीटर आपका होता है। नेक्स्ट देखते हैं, इसमें आंसर यही होगा, ये आंसर होगा। चलिए देख लेते हैं इसमें क्या दिए है, तो ये आंसर ही है, सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, शारीरिक शिक्षा उन अनुभवों का कुल जोड़ है जो व्यक्ति विशेष को प्रक्रिया से प्राप्त होते हैं।
तो किससे संबंधित है ये? है आपका जेबी नैस, नास लिख दिए हैं। चलिए जेबी नैस है इसका आंसर। और ये भी है उन अनुभवों का कुल जोड़ है, वही वाला क्वेश्चन है पुराना, एक तो डबल रिपीट हो गया है I think. Next question है प्रयोगवाद। तो प्रयोगवाद का जो है आपका विलियम जेम्स, आंसर सीधा है, इसको पढ़ने की जरूरत नहीं है। शेल्डन के शारीरिक वर्गीकरण में आप लोग को पता ही है मेसोमॉर्फ तीन होते हैं, इंडोमॉर्फ, एक्टोमॉर्फ और मेसोमॉर्फ। तो इसका आंसर है, सॉरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है सीखने के अंतर्दृष्टि के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? तो ये है कोहलर, बी आंसर आए स्मिथ दिया है, सॉरी। सीखने के अंतर्दृष्टि का सिद्धांत आपको कोहलर होगा यहाँ पर, स्मिथ कहाँ होगा यार, अंतर्दृष्टि का सिद्धांत। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, इसमें स्मिथ दिया है, बाकी I think ये गलत है, ये मेरे तरफ से आपको कोहलर आंसर होना चाहिए, क्योंकि उन्होंने चिंपैंजी पर अपना प्रयोग किया था और वो अंतर्दृष्टि यानी खुद से वो सीखा था, ये कोहलर ही होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगर गलत होगा दोस्तों तो कमेंट कीजिए, क्योंकि मैं भी एक स्टूडेंट ही हूँ। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, सहन शक्ति परीक्षण के लिए क्या प्रयोग होता है? तो इसका जो है आपका सी ट्रेडमिल। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बालक के, बालक खेल के दौरान द्वारा अपने अतिरिक्त शक्ति का क्या व्यय करता है? इसका उल्लेख किस सिद्धांत में है? तो इसका जो है आंसर देखते हैं, सामाजिक संविदा ए। ये भी थोड़ा डाउट लग रहा है मुझे। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में शारीरिक शिक्षा का विकास कब से प्रारंभ हुआ? तो यह है महाकाव्य काल से, इसका आंसर दिया है। और कई क्वेश्चन इसका मैं इसमें भी भारत में शारीरिक शिक्षा का विकास, विकास बोला जा रहा है, तो विकास जो हुआ है वो अंग्रेज शासन काल से हुआ था, इसमें दिया है महाकाव्य काल से, तो इसमें भी डाउट है मुझे, इसका भी ये गलत होगा आंसर मेरे ख्याल से। आप लोग सही जवाब कमेंट करके बताएं, आपको सही लगता है तो यही होगा मेरे को कंफर्म।
क्योंकि विकास जो हुआ था वो अंग्रेज शासन में हुआ था और भले ही महाकाव्य काल से हमारे जो है शारीरिक शिक्षा यानी शिक्षा चल रहा था, वो तो जीवन पर्यंत तक चलता ही रहेगा, बट ये अंग्रेज शासन काल से ही आपका विकास हुआ था। चलिए, इसमें बहुत सारे सभी में क्वेश्चन में मिस्टेक्स लग रहे हैं मुझे। प्रशिक्षण के समय हृदय गति प्रति मिनट लगभग कितनी रहनी चाहिए? तो कितनी रहनी चाहिए? तो इसमें 125 दिया है प्रशिक्षण के दौरान 125। और आपको जो यूपी टीजीटी का मैं एक आंसर बताऊंगा उसमें ये तीनों गलत, इनमें से कोई नहीं आएगा। I think मेरे तो लगता है यूपी टीजीटी टीजीटी का जो आंसर है मेरे पास, और ये तीनों आंसर नहीं उपयुक्त नहीं, क्योंकि इसका जो होता है आपका 180, कितना 180 होना चाहिए प्रशिक्षण के दौरान। तो 125 भी नहीं होगा, 150 भी नहीं होगा, 175 अगर सटीक थोड़ा से कहा जाए तो 175 दे सकते हैं, लेकिन ये 125 तक होता है तो ये भी गलत है। तो आपको इसका कमेंट करके बताएं, या मेरा जो आंसर है आपको सही लग रहा होगा तो भी कमेंट करके बताएं, और कैसे लग रहा है वीडियो ज़रूर बताएं, और लाइक सब्सक्राइब नहीं किए होंगे दोस्तों तो सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को दबा दें ताकि मेरे अगली वीडियो जो है आप तक पहुंच जाए। और एक बात और, मैं नए जो अपडेट्स होंगे खेल में उनके सभी वीडियोस को आपको, अ, जो है उपलब्ध कराने की कोशिश करूंगा, कुछ समय लूँगा भी, उसके बाद सभी क्वेश्चन आंसर या सभी अपडेट्स आपको इस चैनल के माध्यम से प्राप्त होंगे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, अभ्यास के नियम का आविष्कार किसने किया था? तो अभ्यास के जो नियम है, अभ्यास से जो भी सीखने के नियम है उसमें थॉर्नडाइक ने किया है। चलिए देखते हैं, पेशाब से प्रतिदिन लगभग कितनी पानी खर्च होता है? तो ये कितना हो जाता है बी पंद्रह सौ, यानी पंद्रह लीटर आपका खर्च होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिविर के लिए भारत में अच्छा कब माना गया है? ग्रीष्म में तो होता नहीं है, बसंत ऋतु और शिशिर ऋतु, वर्षा ऋतु, वर्षा में होता नहीं, दो आपका ऑप्शन निकल गए, आपको अगर तुक्का लगाना है तो।
अब शिशिर ऋतु और बसंत आया तो इसमें बसंत ज़्यादा उपयुक्त है, तो आपका बी आंसर सही होना चाहिए। चलिए देखते हैं कहाँ है इसका answer. Yes, B answer is correct. Next question है, शारीरिक शिक्षा के पाठ्य विवरण में किस बात का ध्यान रखना आवश्यक नहीं है? आवश्यक नहीं है। तो इसमें आपका जो है बच्चों की आवश्यकता आवश्यक है, धार्मिक आधार आवश्यक है, वित्त एवं सुविधाएँ ये भी आवश्यक है, शारीरिक शिक्षा के उद्देश्य ये भी आवश्यक है। मेरे को लग रहा है इसमें धार्मिक होना चाहिए, धार्मिक से रिलेटेड तो है लेकिन ये भी हो सकता है। बाकी चलिए शारीरिक शिक्षा दिया है, इसका आंसर मुझे कंफर्म करेक्ट नहीं लग रहा है, तो इसका आंसर आप लोग देखिए, कुछ और हो सकता है तो बताइए। शारीरिक शिक्षा के पाठ्यक्रम में किस बात का ध्यान रखना आवश्यक नहीं है? किस बात का आवश्यक नहीं है? तो वित्त एवं सुविधाएँ तो होना चाहिए, जरूरी है, बच्चों की आवश्यकता भी जरूरी है। धार्मिक आधार मेरे को शारीरिक शिक्षा से रिलेटेड नहीं लग रहा है, और शारीरिक शिक्षा के उद्देश्य, शारीरिक शिक्षा के उद्देश्य, ये दोनों में कंफर्म नहीं हूँ मैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। किसी टेस्ट के चयन के लिए क्या मानदंड आवश्यक है? तो इसमें आंसर होगा आपका वैज्ञानिक प्रामाणिकता, प्रशासनिक दृष्टिकोण से उपयुक्त हो, शैक्षणिक प्रयोग हो, उपयुक्त सभी। चलिए ठीक है, वैज्ञानिक प्रामाणिकता इसका करेक्ट आंसर होगा, ये आंसर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, प्रशिक्षण कार्यक्रम में एथलीट की खुराक में कार्बोहाइड्रेट की मात्रा, कार्बोहाइड्रेट की मात्रा जो है सबसे अधिक होना चाहिए। तो इसमें जो है साठ से पैंसठ प्रतिशत आएगा, इसमें फिर से गलत दे दिया है आपका। कार्बोहाइड्रेट बीस से पच्चीस प्रतिशत, क्या ये है, क्या है, गलत है ये। आपका ए आंसर सही होगा साठ से पैंसठ प्रतिशत। तो दोस्तों इस सीरीज में जो है ये मुझे प्राप्त हुआ है कहीं, नया नाम नहीं लूँगा, लेकिन चलिए देखते हैं। करेक्ट आंसर इसका sixty to sixty five percent carbohydrate की आवश्यकता पड़ती है, और बीस से पच्चीस जो है आपको प्रोटीन, या पच्चीस से तीस होता है
ये
प्रोटीन की आवश्यकता होती है कितना प्रशिक्षण कार्यक्रम में।
पच्चीस से तीस।
ठीक है, पच्चीस से तीस या बीस से पच्चीस भी दिया रहेगा तो ये प्रोटीन का है, लेकिन ये आंसर आपका रॉन्ग था, ये आंसर सही होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किसी खेल में सीखा गया कौशल अन्य खेल को सीख, सीखने में सहायक होता है। तो ये क्या होता है? प्रशिक्षण स्थानांतरण ही इसका सही होगा। सहायक स्थानांतरण, नकारात्मक स्थानांतरण, सहायक स्थानांतरण तो नहीं देखा हूँ मैं, इसका भी ए आंसर मेरे को I think लग रहा है। प्रशिक्षण सहायक स्थानांतरण भी हो सकता है, बहुत डाउट है इस सीरीज में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षा में खेल विधि का जन्मदाता किसे माना जाता है? शिक्षा में खेल विधि, तो सी, इसका आंसर आप लोग मुझे कमेंट में दीजिए क्या होगा। सी दे, दे दिया है फ्रोबेल। दौड़ने की सही क्या होगी? क्या होगी दौड़ने की सही क्या होगी? तरफ, कौन सी तरफ सही होगा, मतलब दाईं तरफ से या बाईं तरफ से? तो इसमें बाईं आंसर ही होगा, क्योंकि हम लोग बाईं तरफ से ही क्या करते हैं, दौड़ते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, या इसका आंसर देख लेते हैं। इसका बी आंसर देखिए सही है। नेक्स्ट है, लंबी दूरी के धावक के लिए कितनी कैलोरी आवश्यक होती है? तो इसका जो है गलत आंसर फिर से दिया गया है, यहाँ पर ये भी गलत है। इसका सही आंसर ये है पाँच हज़ार से पचपन सौ कैलोरी। कौन सी अध्यापन पद्धति शारीरिक शिक्षा में सर्वश्रेष्ठ मानी जाती है? तो सर्वश्रेष्ठ क्या मानी जाती है आपका? आदेश पद्धति तो नहीं मानते, प्रदर्शन पद्धति, मौखिक पद्धति, चर्चा पद्धति। तो इसका जो सही है प्रदर्शन ही होगा ऑप्शन के अकॉर्डिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जर्मनी के महान शारीरिक शिक्षाविद जॉन बर्नार्डो बेस्डो ने जिस स्कूल की स्थापना की थी उसका क्या नाम है? तो उसका नाम था फिलेंथ्रोपिनम। इसका भी आंसर देंगे मेरे को। डिडास्केलियम तो नहीं था ये।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, शारीरिक शिक्षा का क्या ध्येय है? शारीरिक शिक्षा का ध्येय सर्वांगीण विकास करना है, सी आंसर दिया है। शारीरिक शिक्षा को लोकप्रिय बनाने हेतु सबसे आवश्यक क्या है, कार्य क्या है? तो समाज की जागरूकता ही इम्पोर्टेंट है, इसका ये आंसर सही होगा। चलिए लास्ट पांच क्वेश्चन। यदि कोई खिलाड़ी प्रशिक्षक की देखरेख में सीखे कौशल का अभ्यास करता है तो उसे क्या कहते हैं? उसे ग्रूइंग द स्ट्रोक बोलते हैं, इसको कोचिंग नहीं बोलते, ये भी गलत आंसर है। This is grooming the stroke होता है यार, कहाँ से उठा लिया इसको मैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। शिक्षा में खेल प्रणाली को लाने का श्रेय किसको है? तो इसका जो आंसर है खेल में जो है कॉल्डवेल कुक, गुलिक, स्किनर। इसमें मेरे को डाउट है, सी आंसर गुलिक जो है, जो अच्छा इसको जान रहे हैं वो मेरे को जवाब दें कृपया। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बास्केटबॉल खेल में 10 मिनट का खेल समाप्त होने पर विश्राम का समय कितना होता है? तो कितना होता है, इसमें आंसर तो नहीं लग रहा है। दो मिनट दस दो दस दो, यस, तो इसका आपको बी आंसर यहाँ पर करेक्ट है। शारीरिक शिक्षा का उद्देश्य है, इसका उद्देश्य क्या है? शारीरिक विकास, गामक विकास, मानसिक विकास एवं मानवीय संबंधों का विकास करना, या सर्वांगीण विकास भी लिख दिया रहता तो अच्छा था। यह कथन किसका है? तो यह है Charles A Butcher, Charles A Butcher का है इसका आंसर। और दो क्वेश्चन देख लेते हैं। खेलकूद की सभी गतिविधियों के लिए बुनियादी घटक कौन सा है? तो इसमें मांसपेशी क्षमता, मांसपेशी फुर्ती, दोनों सब इम्पोर्टेंट लग रहा है मुझे। दोस्तों, इसमें मैं डाउट है मुझे फिर से, तो कृपया मेरे को जवाब दें। और इसके लिए मैं सबको सॉरी बोलना चाहूँगा। और अंतिम क्वेश्चन है, यदि कोई खिलाड़ी चलता है तो चलते समय हाथों और पैरों में होने वाली क्रिया में कौन सी गति होती है? कोणीय गति होती है। इसका आंसर जो है ये। चलिए हो गया ख़त्म। और वीडियो कैसे लगा ज़रूर बताएं। इसमें बी आंसर दे दिया है, फिर से गलत है ये। इसके अकॉर्डिंग आवर्तक गति बोला है, कोणीय गति होता है। चलिए नेक्स्ट वीडियो के लिए देखिए। इस वीडियो में बहुत सारे क्वेश्चन गलत हैं दोस्तों, उसका आंसर आप लोग दीजिए। और जो है ये आपके लिए एक होमवर्क का काम हो जाएगा। तो चलिए, thank you, जय हिंद, जय भारत।